नमस्ते बच्चों JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, दूसरी कक्षा की एक बहुत ही रोचक कहानी जिसका नाम है किसी से कहना मत। इस कहानी का हमने आनंद लिया, बहुत अच्छी कहानी थी और मज़ा भी आया। बच्चों, चलिए अब इस कहानी के कुछ सवाल जवाब हम हल करते हैं। कुछ सवाल तो ऐसे हैं जिस पर हमें सिर्फ बातचीत करनी है और आगे बच्चों कुछ हमें लिखना भी है। तो बच्चों, आपकी जो पाठ संख्या चार है उसके प्रश्नोत्तर पेज नंबर 18 से शुरू हैं। तो बच्चों, आप अपने हिंदी पाठ्यपुस्तक जिसका नाम है झिलमिल, उसके पेज नंबर 18 पे चलती चलिए। तो अभी मैं पेज नंबर 18 पे हूँ। आप देख सकते हैं बच्चों, यहाँ सात सवाल हैं। इन सातों सवालों को हम लोग एक एक करके देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है। पहला है बच्चों, अगर आसमान में अंगूर सेब जितने, सेब तरबूज जितने बड़े होंगे तो लड्डू, जलेबी, आम, केले इत्यादि चीज़ें वहाँ कितनी बड़ी होंगी। बच्चों, जितनी कहानी रोचक है सवाल भी उतने ही रोचक हैं। बच्चों, यहाँ बताना है आपको, अनुमान लगाना है खुद से। अगला सवाल है, यदि आपके पंख होते तो आप क्या करते। बच्चों, यहाँ एक तस्वीर भी आप देख सकते हैं। ये तस्वीर देखकर आपको लग रहा होगा कि क्या सचमुच के पंख होते हैं। नहीं बच्चों, सचमुच के पंख तो नहीं होते हैं, लेकिन होते तो आप क्या करते, ये आपको बताना है और मन में सोचना भी है, आपस में मित्रों से बात भी करना है। आगे है, टीटू ने हाथी वाली बात सबसे पहले किसे बताई। इसका सीधा सा जवाब है, अपनी पत्नी बसंती को। आगे है, लोगों को हाथी वाली बात का पता कैसे चला। लोगों को हाथी वाली बात का पता कानों कान चला, माने एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, है ना बच्चों। आगे है, अगर टीटू आसमान में उड़ने वाले हाथी के बारे में किसी को नहीं बताता तो क्या होता। ये भी आपको अनुमान लगाना है बच्चों। लेकिन यहाँ एक मैं आपको छोटी सी हिदायत देता हूँ, एक सलाह देता हूँ बच्चों, आप लोग स्कूल छोड़कर बाकी कहीं भी जाते हैं, अपने मित्रों के साथ जाते हैं, कहीं आप खेलने जाते हैं या कहीं दूर चले जाते हैं, बाज़ार जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, तो आप अपने घर के सदस्यों को, अभिभावक को, माता-पिता को बोल के जाएंगे। बात मानेंगे ना बच्चों?
जरूर मानना चाहिए। आगे है, आप अपनी बातें किन किन लोगों को बताते हैं? निश्चय ही हम अपने माता पिता को बताते हैं, बड़े भैया दीदी को बताते हैं, है ना? जो हमारे घर में बड़े हैं उनको बताते हैं। आगे है, यदि हाथी के पास सूंड न होता तो क्या होता? बहुत खराब होता बच्चों। तब हाथी कैसे खाता? हम लोग जानते हैं कि सूंड से ही हाथी खाता है, है ना? पानी भी पीता है, है ना बच्चों? और सूंड जो है ना, एक तरह से हाथी की नाक भी होती है बच्चों, ठीक है। आगे आप हाथी के बारे में बहुत कुछ पढ़ेंगे बच्चों जब ऊपर की कक्षाओं में जाएंगे। चलिए बच्चों, पेज नंबर अट्ठारह पे ही देखिए, अगला सवाल है जोड़ी बनाइए। जोड़ी बनाइए में एक उदाहरण दिया हुआ है, चाचा चाची दादा दादी। आप इसको फटाफट बना लीजिए। नाना नानी, मामा मामी, मौसा मौसी, लड़का लड़की। वाह, कितना जल्दी जल्दी बना रहे हैं बच्चों आप लोग। मुर्गा मुर्गी, बतख बतकी, बकरा बकरी, पहाड़ पहाड़ी। देखिए कितना बढ़िया आपके लिए हमने बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है। चाचा चाची, दादा दादी, है ना, मामा मामी, काका काकी। ये क्या है बच्चों? मौसा मौसी। ये क्या है? नाना नानी। ये क्या है? लड़का लड़की। ये क्या है? मुर्गा मुर्गी। ये क्या है? बतख बतकी। समझ गए बच्चों? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एक जैसी आवाज़ वाले शब्द बनाइए, एक तरह का राइमिंग वर्ड बच्चों, है ना। यहाँ देखिए टीटू नीटू, आगे आप लिख दीजिए पीटू मीटू, कितना सुंदर हो गया ना, टीटू नीटू पीटू मीटू। उसी तरह से बच्चों आगे है टक, आप लिख दीजिए पक, आप लिख दीजिए झक, है ना। आगे बच्चों जैसे चम चम, आप लिखिए छम छम। इसी तरह से आप शब्द बनाइएगा बच्चों। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ भी खाली स्थान है। अब बच्चों मैं पेज नंबर उन्नीस पे हूँ। यहाँ पे है चाचा बोले चाची बोली, है ना। उसके बाद बच्चों खाली स्थान है और लिखा हुआ है मामी आई। तो बच्चों खाली स्थान में आप लिख दीजिएगा मामा आए। उसके ठीक आगे देखिए बच्चों नीचे मौसा लाए, तो आप लोग क्या लिखिएगा? मौसी लाई। मतलब जहाँ चाचा है तो चाची, मामा है तो मामी, मामी है तो मामा, मौसी है तो मौसा और मौसा है तो मौसी, है ना बच्चों। अभी अभी जैसे जोड़ी लगाए थे ना आप लोग, उसी तरह से देखिए यहाँ खूब सुंदर से आपको बना दिया गया है। आप इसको देख लीजिए ध्यान से। अब बच्चों आगे यहाँ पे खाली स्थान है, यहाँ पे पांच खाली स्थान है और पांच शब्द भी हैं। कौन कौन शब्द हैं? मिलनसार, टीटू, रखवाली, पत्नी और आसमान। तो इनको खाली जगहों में भरना है। तो बच्चों आप धीरे धीरे पढ़ना भी सीखते जाइए और समझ समझ कर खुद से भरिए। देखिए सबसे ऊपर टीटू अपने खेत की रखवाली कर रहा था। आगे है बसंती भी टीटू के साथ जाने की जिद करने लगी, तो दूसरा में भर देंगे टीटू।
तीसरा है टीटू और उसकी, आगे लिख देंगे पत्नी ने उसे सभी को साथ ले जाने के लिए मनाया। आगे है चौथा बच्चों, हाथी उड़ चला कहाँ? पानी में? नहीं, आसमान में। और पांचवा में क्या है बच्चों? हाथी बहुत क्या बदमाश निकला? नहीं बच्चों, मिलनसार निकला। तो ये पांचों शब्दों को खूब बढ़िया से यहाँ सेट कर दिया गया। आप लोग देख लिए ना बच्चों कैसे सेट किया गया। यहाँ लिखे हम लोगों ने रखवाली, यहाँ पे टीटू, यहाँ पे पत्नी, यहाँ पे आसमान और सबसे अंत में मिलनसार। हो गया बच्चों। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ कुछ नया चीज है बच्चों। यहाँ क्या है, कुछ बॉक्स बने हुए हैं। बॉक्स में ऊपर से नीचे या बाएं हाथ से दाएं हाथ की ओर यदि आप जाएंगे तो कुछ शब्द बनेंगे। तो कुछ शब्द हम लोग बनाते हैं बच्चों। देखिए देखिए यहाँ पे बन रहा है अंगूर, है ना। यहाँ पे बन रहा है लड्डू, यहाँ पे बन रहा है गाय। उसी तरह से बच्चों दूसरी ओर आइए, अनार बन रहा है ना बच्चों। यहाँ देखिए चूहा बन रहा है कि नहीं बन रहा है। उसी तरह से यहाँ देखिए केला, यहाँ पे बनेगा तरबूज। देखिए तरबूज, तरबूज देख रहे हैं बच्चों, तो बहुत रोचक है ना। तो बच्चों इसको बनाने से पहले आप लोग पहले इन चित्रों को देख लीजिएगा। इन चित्रों में कुल पंद्रह चित्र हैं, जिसमें बंदर है, सेब है, केला है, घोड़ा है, तरबूज है, पपीता है। उसके आगे बच्चों हाथी है, लड्डू है, उसके बाद बकरी है, गाय है, जलेबी है, चूहा है, आम है और अंगूर है। वाह बच्चों, आपने देखा है इसको, और इसी को देख देख करके बच्चों आप इस बॉक्स को तैयार कीजिएगा। कर लेंगे ना बच्चों। देखिए यहाँ कुछ शब्दों को मैंने अलग से भी लिख दिया है। ये बंदर, ये सेब, ये घोड़ा, ये तरबूज, ये चूहा और ये जलेबी। अब यहाँ है कहानी में अ अक्षर से शुरू होने वाले शब्दों को ढूंढकर यहाँ लिखिए। तो देखिए कौन-कौन से शब्द हैं यहाँ पे। अचानक, आसमान, अंगूर, आदमी, अगली, औरत, अरे, आया और आराम, अगर। और बच्चों यहाँ एक प्रश्न है ना, प्रश्न में भी एक अक्षर है, अक्षर। देखिए ये वाला है ना, इसको भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है बच्चों। ठीक है, आप दूसरी किताबों से भी अ अक्षर से शुरू होने वाले शब्दों को कुछ अपने पाठ्य पुस्तक जो अभ्यास पुस्तिका में लिखिएगा। ठीक है बच्चों, अधिक से अधिक शब्दों को लिखिएगा।
अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं। कुछ सवाल हैं जिनके जवाब हमें देने हैं। तीन सवाल है बच्चों, इन तीन सवालों को हम लोग देख लेते हैं क्या है। पहला है, टीटू ने हाथी वाली बात किसे बताई? तो टीटू ने हाथी वाली बात किसको बताई? अपनी पत्नी बसंती को बताई। फिर है, सब लोग कैसे लटक कर आसमान से में उड़े? इसमें है, टीटू ने पकड़ी हाथी की पूंछ, बसंती ने पकड़े टीटू के पैर, इस तरह सबके सब लटक गए एक दूसरे के पैर पकड़कर। समझ गए बच्चों? तीसरा और अंतिम सवाल है, टीटू ने हाथी के किस अंग को पकड़ा? क्या उसकी सूंड को पकड़ा? नहीं बच्चों, उसने हाथी की पूंछ को पकड़ा। देख लेंगे बच्चों, यहाँ देखिए पूंछ लिखा हुआ है, है ना। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे बड़ा रोचक एक गतिविधि है बच्चों। यहाँ पे छह पंक्तियों की एक कविता है जिसे हमें याद करना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कविता क्या है। आप भी गाइए हमारे साथ। धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी, धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी, जब पानी में जाता हाथी, भर भर सूंड नहाता हाथी, कितने केले खाता हाथी, यह तो नहीं बताता हाथी। आ गया ना मजा बच्चों? कितना मजेदार है ना। धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी। देखिए बड़े बड़े अक्षरों में भी मैंने आपके लिए तैयार किए हैं। धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी, जब पानी में जाता हाथी, भर भर सूंड नहाता हाथी, कितने केले खाता हाथी, यह तो नहीं बताता हाथी, कितने केले खाता हाथी, यह तो नहीं बताता हाथी। धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी, जब पानी में जाता हाथी, भर भर सूंड नहाता हाथी, कितने केले खाता हाथी, यह तो नहीं बताता हाथी। बच्चों धमक धमक मतलब जब हाथी तो बहुत भारी होता है ना, तो जो चलता है एकदम झूम झूम के, तो उसके पाँव की जो आवाज़ होती है ना, जो शरीर की जो धमक होती है, वही चीज़ है ये। धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी, जब पानी में जाता हाथी, भर भर सूंड नहाता हाथी, कितने केले खाता हाथी। बच्चों में खूब केला खा लेता है ये, है ना।
आपकी तरह हमारी तरह एक दो खाने के बाद ये नहीं, इसका पेट नहीं भरता है, तो बहुत बड़ा है ना, इसका शरीर भी बड़ा, इसका पेट भी बड़ा। कितने केले खाता हाथी या तो नहीं बताता हाथी। ये छः ये पंक्तियाँ जो है बच्चों, इसको खूब जोर जोर से पढ़िएगा और खूब राइमिंग है इसमें, और इसको याद कर लीजिएगा, है ना। धमक धमक आता हाथी, धमक झमक धमक धमक आता हाथी, धमक धमक जाता हाथी, जब पानी में जाता हाथी, भर भर सूंड नहाता हाथी, कितने केले खाता हाथी या तो नहीं बताता हाथी। मज़ा आया ना बच्चों? चलिए, बहुत मज़ा आया। धन्यवाद प्यारे बच्चों, फिर मिलते हैं किसी नई कहानी या कविता के साथ। अभी के लिए इतना ही बच्चों। आप इन प्रश्नोत्तरों को खुद से भी बनाइएगा और अच्छे से अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिख लीजिएगा। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।